लाइव न्यूज़ खबर तो पक्की है।
नमस्कार, मैं शंभू कुमार, आप देखें लाइव 24 News. मैं भी नवीन सर के साथ हूँ द प्लेटफॉर्म में। और बीपीएससी थ्री वन का रिजल्ट आया, टू का आया और थ्री का भी आने वाला है। लेकिन वन और टू में भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर कई सारे हंगामे हुए और सारे रिजल्ट जो वैकेंट हो जाते हैं उसको अगले मतलब एड ऑन कर दिया जाता है, फोर में एड ऑन कर दिया जाता है, थ्री में कर दिया जाता है। और वन का एक रिजल्ट भी आया हाईकोर्ट की तरफ से जो विद्यार्थियों के पक्ष में आया, सप्लीमेंट्री रिजल्ट घोषणा कर दिया गया हाईकोर्ट की तरफ से। हम सर से बात करेंगे कि सर, इस तरह की जो सरकार की जो रवैया है इस पर आपका क्या ख्याल है, क्या पॉलिटिकल स्टैंड है क्या?
और सबसे पहले तो ये अहम मुद्दा है।
जी जी।
आप देखें कि T R E one, T R E two, T R E three अब हुआ, टी आर ई वन और टू में भी लगभग बीस हज़ार प्लस सीट वैकेंट रह गया, जिसको अगली वैकेंसी में ऐड कर दिया गया है, जो कि कहीं से भी उचित नहीं है। आप मल्टीपल कैंडिडेट को बैठाते हैं, मल्टीपल कैंडिडेट को बैठाने का मतलब हुआ कि एक ही कैंडिडेट सिक्स टू एट में भी एग्जाम देते हैं, नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ में भी देते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट तो ऐसे हैं कि बी एड के साथ डी एल एड भी कर रखे हैं, वो वन टू फाइव भी देते हैं, बाकी तीनों जगह देते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट उसके अलावा भी S C S T category का टीचर की जो वैकेंसी निकलती है अनुसूचित जाति जनजाति आयोग, वो भी भरते हैं। पता चलता है कि एक ही विद्यार्थी का दो जगह, तीन जगह, चार जगह सिलेक्शन हो गया, कहीं एक जगह ज्वाइन किए, बाकी सीटें वैकेंट रह गई। और बाद में वेरिफिकेशन के बाद कैलकुलेट जब सरकार कर लेती है कि ओवरऑल कितनी सीटें वैकेंट रही है, तो वो अगली वैकेंसी में ऐड कर देती है। तो मेरे ख्याल से ये बिल्कुल भी उचित नहीं है और सभी को मिल करके, तमाम शिक्षक, तमाम छात्र मिल करके इसके विरुद्ध आवाज़ उठाना ही चाहिए। इसके बाद एक और प्रमुख मुद्दा है वेरिफिकेशन प्रोसेस का। आप देखेंगे कि जनरली क्या होता है, अभी जो प्रोसेस बीपीएससी अपनाई हुई है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर दीजिए और बाद में उसी डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड कर दीजिए, वाटर मार्क आ जाएगा, उसके आधार पर वेरिफिकेशन हो जाएगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा और फाइनल वेरिफिकेशन ज्वाइन करने के बाद आएगा। ये कहीं से भी उचित नहीं है कि आप ज्वाइन करने के बाद किस आधार पर आप वेरिफिकेशन करवाते हैं।
जिसमें कि वन टू में फर्जी विद्यार्थी निकल रहे हैं।
और वेरिफिकेशन एनी हाउ पहले होना चाहिए और अंतिम वेरिफिकेशन होना चाहिए, क्योंकि उससे जो सीटें बचेगी, खाली रहेगी, वैकेंट सीट बचेगी, इसी बैच के मतलब टी आर ई थ्री के ही स्टूडेंट से भरा जाना चाहिए। आप देखें टी आर ई टू में लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में 300 से 400 सीटें वैकेंट हुई, 38 जिला है, आप अंदाज लगा सकते हैं कि कितनी सीटें वैकेंट इसके कारण से रही। इसलिए हम तमाम अभ्यर्थी से ये बात कहना चाहते हैं कि आप इस बात को समझिए और ये एक अहम मुद्दा है, वन कैंडिडेट वन रिजल्ट वाला और साथ में वेरिफिकेशन प्रोसेस का। मुद्दे तो कई सारे हैं, मुद्दे तो हैं कि ओवर एज रिलैक्सेशन का एक बड़ा सा मुद्दा है और कई सारे मुद्दे हैं, लेकिन ये सबसे अहम ये दोनों मुद्दा है। इसलिए प्रमुखता से आप लोग भी जितने भी यूट्यूबर हैं जो इस तरह का वीडियोज बनाते रहते हैं, आप लोग भी हर एक अलग-अलग टीचर से, खास करके हम तो चाहते हैं कि बीपीएससी के वैसे अधिकारी जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, वैसे राजनेता जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, उनसे ज़रूर आपको ये क्वेश्चन करना चाहिए और उनसे इसका इसका उत्तर खोजने का प्रयास करना चाहिए कि, कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट क्यों नहीं होगा। आप देखें रेलवे में इतनी बड़ी इतना बड़ा आंदोलन हुआ रेलवे में, कारण उसका यही था मल्टीपल रिजल्ट। बाद में रेलवे को बैकफुट पे आना पड़ा, विद्यार्थी को बात को समझना पड़ा और विद्यार्थी के बात को समझ करके उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ा और उसके कारण से हजारों विद्यार्थी का उत्थान हो पाया, उद्धार हो पाया।
सर, हम ये जो आपने कहा मल्टीपल रिजल्ट का ना, हम जो एस सी एस हैं, एस सिद्धार्थ जी, उनसे हमारी बातचीत थी ऑन कैमरा, वो नहीं बोले, बोले कि आप ऐसे सवाल कीजिए, तो बोले कि मल्टीपल रिजल्ट तो यूपीएससी में भी आता है, इसमें हम लोग क्या करें, ये आयोग की बात है।
नहीं नहीं, ये तो सर्वथा गलत गलत है कि यूपीएससी में भी आता है, दूसरे में भी आता है, और जहाँ नहीं आता है ऐसा कोई बात नहीं। आप खुद सोचिए ना कि नहीं नहीं, आप खुद सोचिए ना कि एक बच्चे चार जगह रिजल्ट ले रहे हैं, ज्वाइन कहीं एक जगह करेंगे, आप 50 परसेंट वेटिंग का प्रावधान कीजिए।
आप पूरी वस्तु स्थिति बिहार की भी स्थिति देखेंगे ना।
आप जो 50 परसेंट वेटिंग का प्रावधान करेंगे, जो सीटें वैकेंट रहेंगी और इसी एग्जाम में दिए हुए बच्चे जो वेटिंग में आएंगे, उनकी उनको वो चीज़ वो सीट कन्फर्म होना चाहिए अंततः। ये बड़ा सा मुद्दा है।
सर, DV के DV के लिए आप लोग इसे DV तो चलिए मल्टीपल हो गया, DV तो बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि DV होता नहीं है यार, ज्वाइन करवाया था उसके बाद बहुत सारे फर्जी विद्यार्थी हैं। तो आप लोग की तरफ से आप लोग पूरे बिहार में आप लोग के शिक्षक जितने भी छात्र कैंडिडेट आप लोग के आसान्वित है, तो आप लोग क्या कदम उठा रहे हैं?
नहीं नहीं, हम तो हमेशा क्या कदम उठा सकते हैं, जैसे कि वैसे ही कोचिंग वालों पर बड़ा अलग तरह से के नज़रिए से देखते हैं, ये लोग माफिया है वगैरह वगैरह, कितनी बात बने हुए हैं शिक्षक। तो स्वाभाविक रूप से जब भी छात्रों को परेशानी होगी या छात्रों से रिलेटेड मुद्दे होंगे तो हम नहीं उठाएंगे मुद्दे तो कौन उठाएंगे। तो ये बड़ा सा मुद्दा है। इसलिए हम ये चीज़ कहना चाह रहे थे कि तमाम शिक्षक और अभ्यर्थी जैसे भी हो या छात्र नेता, बहुत सारे आजकल छात्र नेता हैं जो कि छात्रों के प्रतिनिधित्व करते हैं, उनको उचित न्याय मिलना चाहिए, इस पर वर्क करते हैं, तो उनको इसकी अगुवाई करनी चाहिए। हम तो पीछे पीछे हैं ही, कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए, नवीन सर हैं प्लेटफॉर्म से, ये साफ साफ कह रहे हैं कि हम छात्रों के साथ हैं और मल्टीपल रिजल्ट DV इस बार जो थ्री का जो रिजल्ट है उसमें सरकार पूर्णतः ध्यान दे कि DV पहले करवाएं, multiple result one seat one result पर रिजल्ट दे, तब जा कर के यहाँ के विद्यार्थियों के छात्रों के साथ कल्याण हो सकता है। जैसा कि रेलवे में पहले हो चुका है, सरकार बैकफुट पर चली गई और छात्रों के आंदोलन को वहाँ पर कामयाब हुआ और छात्रों की बातों को रखा गया। वही बात यहाँ भी बिहार सरकार बीपीएससी इस बातों को नजर रखे ताकि छात्र बिहार के छात्र में अधिक से अधिक विद्यार्थियों को नौकरी मिलेगा और उनको आगे तक वेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। मैं शंभू कुमार, कैमरा जर्नलिस्ट यशोधर्मा के साथ पटना। अगर मैं चाहें को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.
Live news, खबर तो पक्की है।